जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग बच्चों? रिएक्शन रिएजेंट सीरीज का एक अगला रिएजेंट आज हम लोग डिस्कस करेंगे जिसका नाम है iodobenzene diacetate. ये इसका यहाँ पे राइट साइड पे लिखा हुआ फॉर्मूला है। क्लियर हुआ आपको? तो आइए शुरू करते हैं। It is also known as phenyl iodoso diacetate. बच्चों, iodobenzene diacetate का दूसरा नाम फिनाइल आयोडोसो डाइएसिटेट भी होता है। It is a specific oxidizing agent especially used to convert ketones into acylone in good yield. बच्चों, iodobenzene diacetate एक स्पेशल टाइप का ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है जो मेनली यूज किया जाता है कीटोन्स को ऑक्सीडाइज करने के लिए, और ये कीटोन्स को ऑक्सीडाइज करके एक स्पेशल टाइप का कंपाउंड एसाइलोन देता है। और बच्चों, इस रिएक्शन की खास बात यह भी है कि जो बनने वाला एसाइलोन होता है वो प्रोडक्ट भी काफी अच्छी यील्ड में मिलता है। यहाँ पे कुछ लोगों के दिमाग में हो सकती है शंका, मत कीजिए शंका, बजाइए डंका, नॉलेज का डंका बजाइए। तो एसाइलोन के लिए समस्या हो सकती है, सर क्या कहना चाह रहे हैं, एसाइलोन क्या होते हैं, कैसे बनते हैं? तो एसाइलोन के बारे में जानते हैं, आइए। Acylones are a class of organic compounds which have a hydroxy group next to ketone group. They are also known as alpha hydroxy ketones. Acylone जो होते हैं एक स्पेशल टाइप के ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं। ये ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं जिनमें कीटोनिक ग्रुप से अगले जो कार्बन होगा अल्फा कार्बन, उस पे हाइड्रोक्सी ग्रुप लगा होता है और इनका एक दूसरा नाम अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन भी होता है। आइए रिएक्शन की हेल्प से क्लियर करते हैं हम। तो बच्चों, ये हमने यहाँ पे कीटोन लिया हुआ है। कीटोन के ऊपर हमने दो कंडीशन अप्लाई करते हैं। पहली कंडीशन में हम लोग यहाँ पे एल्केलाइन मिथनॉलिक मिक्सचर लेते हैं iodobenzene diacetate का, और फिर फर्दर उसको डाइल्यूट एसिड की हेल्प से हम लोग एसिडिफाई करते हैं, जिससे हमारा जो यहाँ पे अल्फा एल्काइल ग्रुप होता है, ये आप जानते हैं कि फंक्शनल ग्रुप से जो अगला कार्बन होता है वो अल्फा होता है बच्चों, और ये एल्काइल ग्रुप जो होता है केवल ये ही ऑक्सीडाइज होता है, और ये यहाँ पर हाइड्रोक्सी ग्रुप आ चुका है अल्फा कार्बन पे, इसको बोलते हैं अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन और कॉमनली बोलते हैं एसाइलोन। तो आपने देखा कि जो आपका कीटोन होता है वो हमारा iodobenzene diacetate से ऑक्सीडाइज होके बनाता है एसाइलोन। क्लियर हुआ? अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन ही हमारा एसाइलोन होता है। Its functioning is meant only for ketonic group as it is selective for the enolate ion.
Reaction के शुरू में बताया था कि जो हमारा iodobenzene diacetate रिएजेंट है ये कीटोन्स को ऑक्सीडाइज ही क्यों करता है मेनली, तो उसका आंसर यहाँ पे समझाने की कोशिश की गई है कि ऐसा इसलिए होता है कि जो हमारा रिएजेंट है ये इनोलेट आयन पर बहुत इजीली कंबाइन होता है, रिएक्ट करता है, लेकिन बाकी ग्रुप पर ऐसा नहीं हो पाता है। क्लियर हुआ आपको?
अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल की हेल्प से हम लोग क्लियर करते हैं। हम लोगों ने यहाँ पे आइडो ब्रोमो, एक्स की वैल्यू जो है बच्चों आइडो ब्रोमो है, तो हम लोगों ने आइडो या ब्रोमो यहाँ पे एसिटोफिनोन लिया हुआ है, उसको हम लोगों ने यहाँ पे iodobenzene diacetate की हेल्प से ऑक्सीडाइज किया। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो हमारा एल्काइल ग्रुप है अल्फा कार्बन पे केवल वहीं पर ऑक्सीडेशन हुआ है और वो कन्वर्ट हो गया हमारा सी एच टू ओ एच में। यहाँ पर जो ग्रुप सी एच थ्री लगा था अल्फा कार्बन में केवल वो ही ऑक्सीडाइज हुआ है और ये कंपाउंड आप जानते हैं कहलाता है अल्फा हाइड्रोक्सीकीटोन और कॉमनली कहलाता है एसाइलोइन। क्लियर हुआ आपको? दूसरा एग्जांपल देखिएगा यहाँ, तो यहाँ पे आप एल्काइल और एल्कोक्सी डेरिवेटिव ले सकते हैं कीटोन्स का, आपको क्लियर है। और यहाँ पर अल्फा कार्बन पे ही ऑक्सीडेशन हो रहा है, आप देख पा रहे हैं सी एच थ्री जो है वो ऑक्सीडाइज हुए कन्वर्ट हो गया है सी एच टू ओ एच में और ये स्पेशल टाइप का जो कंपाउंड होता है ये कहलाता है हमारा एसाइलोइन। देखिए बच्चों हमने फिर से अगला कंपाउंड लिया हुआ है, तो यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप कीटोन है, कीटोन पे जो हमारा अल्फा कार्बन है वो ऑक्सीडाइज हुआ और बन गया हमारा एसाइलोइन। क्लियर हुआ आपको? अब बच्चों नोट लेते हैं, नोट में थोड़ी कंडीशन है क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से बनता है, आइए जानते हैं। If oxidation is carried out in alkaline medium followed by acidification, then acyloin obtained, but if acidification is avoided, then dimethyl ketal of acyloin form. बच्चों बड़ा ही खास है, आइए एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं हम। हम लोगों ने यहाँ पे डाइकीटोन लिया हुआ है, डाइकीटोन पे हमने दो कंडीशन अप्लाई किए हुए हैं एज यूजुअल। पहली कंडीशन में हम लोगों ने एल्केलाइन मिथनॉलिक मिक्सचर लिया हुआ है iodobenzene diacetate का, और फाइनली हम लोग उसको एसिडिफाई करते हैं, जिससे हमारा जो अल्फा कार्बन होता है बच्चों वो ऑक्सीडाइज होके हमको एसाइलोइन देता है। क्या आपको क्लियर है? लेकिन अगर आपने ये वाला सेकंड स्टेप एसिडिफिकेशन जो है वो स्किप कर दिया तो आपको डाईमिथाइल कीटल मिलेंगे। कैसे, आइए देखते हैं। बच्चों यहाँ पे आप कंपेयर कर सकते हैं इन दोनों रिएक्शन के अंदर सबस्ट्रेट सेम है, लेकिन दूसरी रिएक्शन में हम लोगों ने यहाँ पे दूसरा स्टेप जो एसिडिफिकेशन था वो यहाँ पे नहीं यूज किया, उसको छोड़ दिया है, स्किप कर दिया है। उससे क्या फर्क पड़ेगा? उससे फर्क ये पड़ेगा कि पहले स्टेप में केवल ऑक्सीडेशन अल्फा कार्बन पे हुआ था, लेकिन अगर आपने यहाँ पे एसिडिफिकेशन नहीं किया तो कीटोनिक ग्रुप भी ऑक्सीडाइज होके आपको डाइकीटल देगा। यहाँ पे देखिए डाई देख पा रहे हैं आप, ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पे डाई मिथाइल कीटल मिल गया है आपको एसाइलोइन का। क्लियर हुआ? तो ये यहाँ पे थोड़ा सा एक ट्विस्ट है, जरूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है बच्चों रिएक्शन विद एल्काइल और एराइल कार्बोक्सिलेट एस्टर। क्या होगा अगर आप iodobenzene diacetate का रिएक्शन एस्टर से कराते हैं, तो आइए जान लेते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये आपने एस्टर लिया हुआ है बच्चों, ये ग्रुप जो होता है हमारा एस्टर लिंकेज होता है। यहाँ पे आपने दो कंडीशन मेंटेन की हुई है, इनको थोड़ा समझाने के लिए हम लोगों ने ऐसा लिखा हुआ है। दोनों में जो रिएजेंट है मेन वो है हमारा iodobenzene diacetate. यहाँ पे फर्क जो आपको डिफरेंस जो फील करना है वो ये है कि यहाँ पे आपका जो एल्केलाइन मीडियम मेंटेन किया हुआ है और जो यहाँ पे सोलवेंट है वो है हमारा नॉन पोलर, हमने यहाँ पे बेंजीन लिया हुआ है। तो अगर आप iodobenzene diacetate का रिएक्शन नॉन पोलर कंडीशन में कराते हैं, यहाँ पे देखिए कि आपका जो अल्फा कार्बन है उस पे ऑक्सीडेशन हुआ है और आपको मिला है अल्फा हाइड्रोक्सी कार्बोक्सिलिक एसिड। लेकिन अगर आपने पोलर सोलवेंट, जैसे कि यहाँ पे हमने एल्कोहल लिया हुआ है, भाई कंडीशन तो यहाँ भी एल्केलाइन है, यहाँ भी एल्केलाइन थी, यहाँ पे केवल सोलवेंट का मेन फर्क है, मेन डिफरेंस है। यहाँ तो हमारा नॉन पोलर था, नॉन पोलर लेते हैं तो अल्फा हाइड्रोक्सी कार्बोक्सिलिक एसिड मिलता है, लेकिन अगर आप पोलर सोलवेंट लेते हैं जैसे कि एल्कोहल कॉमनली यूज करते हैं तो वहां पर आपको मिलता है अल्फा एल्कोक्सी एस्टर। क्लियर हुआ बच्चों? Reagent is selective for crowding और बल्कीनेस ऑफ सबस्ट्रेट टेकन। अब यहाँ पे आपको यह भी ध्यान रखना है कि जो आपने कीटोन या एस्टर लिया हुआ है वो कैसा है भाई, बल्कि तो नहीं है, बल्कि मींस बड़ा तो नहीं है। तो आइए मैं एग्जांपल से आपको क्लियर करता हूं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हम लोगों ने यहाँ पे एस्टर लिया है बच्चों, ये पोर्शन तो ये पार्ट तो दोनों में कॉमन है, यहाँ पे किट ये आपका एस्टर लिंकेज भी कॉमन है, बस फ्रेंड्स सिर्फ यहाँ पे है, केवल यहाँ पे ये मिथाइल लगा है, यहाँ पे इथाइल लगा है, ये मिथाइल एस्टर है, ये इथाइल एस्टर है, थोड़ा सा ये बल्कि हो गया है, क्राउडी हो गया है। अब यहाँ पे कंडीशन देखिए दोनों में हमने सेम लिया हुआ है, लेकिन प्रोडक्ट जो बन रहा है हमारा यहाँ पे अल्फा एल्कोक्सी एस्टर, दोनों रिएक्शन के अंदर दोनों की यील्ड में मेन फर्क है। पहले रिएक्शन के अंदर 80% डेरिवेटिव बनता है, प्रोडक्ट बनता है, लेकिन दूसरी वाली में जो हमारा एसाइलोन का डेरिवेटिव बनता है वो केवल 50% यील्ड देता है। सर ऐसा क्या हुआ, कंडीशन तो दोनों में हमने सेम रखा हुआ था, फंक्शनल ग्रुप भी हमारा सेम था, डिफरेंस था हमारा क्राउडिंग का। ठीक है, जितना बल्कि आपका सबस्ट्रेट हो जाएगा, यहाँ पे कार्बन का नंबर बढ़ जाएगा, तो कार्बन का नंबर बढ़ने से जो हमारा iodobenzene diacetate है वो इजीली रिएक्ट नहीं कर पाता है। क्लियर है आपको, वो इजीली रिएक्ट नहीं कर पाएगा, तो यहां पर जो हमारी यील्ड है वो घटती चली जाएगी। और सिंपली अगर मैं समझाने के लिए आपको कहूं कि अगर यहाँ पे बल्कीनेस थोड़ी और बढ़ा दें, यानी कि एक कार्बन और अगर आप बढ़ा देते हैं तो यील्ड जो है 50 से 40, लेस देन 40% चली जाएगी। क्या ये आप समझ पा रहे हैं? तो बच्चों क्लियर हुआ आपको, ये भी एक इसका एक स्पेशल फीचर है। अब बच्चों आपके लिए प्रैक्टिस प्रॉब्लम है, ये यहाँ पे ये सबस्ट्रेट दिया हुआ है, आपको इसका ऑक्सीडेशन करना है iodobenzene diacetate की हेल्प से। मैं आपका वेट कर रहा हूं, जल्दी से इसका आंसर भेजिए और मैं देखते हैं कितने लोग इसका सही सही आंसर दे पाते हैं।
तो बच्चों आज हमने जाना एक स्पेशल टाइप के ऑक्सीडाइजिंग एजेंट iodobenzene diacetate के बारे में, इसकी जो केमिकल नेचर होती है उसके बारे में। हमने जाना कि iodobenzene diacetate जो होता है ये मेनली कीटोन को एसाइलोइन में कन्वर्ट करने के लिए यूज किया जाता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। फिर आपने ये जाना कि कीटोन पर ही रिएक्शन क्यों होता है, क्योंकि ये इसका जो नेचर होता है ये इजीली रिएक्ट करता है इनोलेट आयन पे, और इनोलेट आयन का फॉर्मेशन अगर फिनाइल या एराइल सब्सटीट्यूटेड कीटोन है तो वहां पर इजीली होता है, गुड यील्ड मिलती है क्योंकि रिएक्शन इजीली होती है। फिर हमने जाना कि अगर कंडीशन में थोड़ा सा चेंज कर दिया जाए तो एसाइलोइन के अलावा हम लोग एसाइलोइन की कीटल भी बना सकते हैं इस रिएक्शन की हेल्प से। फिर हमने एक दूसरे एग्जांपल से जाना कि अगर हम लोग एस्टर ले लेते हैं तो एस्टर में सोलवेंट चेंज करने से, पोलर और नॉन पोलर लेने से भी प्रोडक्ट की नेचर चेंज हो जाएगी। और बच्चों ये भी जाना कि जो iodobenzene diacetate होता है ये जो हमारा सबस्ट्रेट है उसकी क्राउडिंग पे भी डिपेंड करता है कि आपने कैसा लिया है सबस्ट्रेट, कीटोन जो लिया है या जो एस्टर लिया है वो कैसा है भाई, वो हमारा मोर क्राउडेड है या लेस क्राउडेड है। अगर उसके अंदर कार्बन का नंबर ज्यादा होगा तो वहां पर बनने वाले एसाइलोइन डेरिवेटिव की यील्ड कम होती जाएगी। तो होपफुली बच्चों आपको ये क्लियर हुआ होगा।